हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, SOL के जो न्यूली एडमिटेड स्टूडेंट हैं अंडर ग्रेजुएट कोर्स के फर्स्ट सेमेस्टर वाले, जिन्होंने 2020 में एडमिशन लिया है, उनके फर्स्ट सेमेस्टर की जो क्लासेस हैं वो बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाली हैं। क्लासेस दोस्तों ऑनलाइन स्टार्ट होंगी। गूगल प्ले स्टोर से आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है जिसका नाम है Microsoft Teams app. ठीक है, यहाँ पर आप प्ले स्टोर पर आप देखोगे ये Microsoft Teams app जो है ये आपको डाउनलोड करना है। इसका डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसको आपको ओपन करना है। ठीक है, इसको पहले मैं ओपन करता हूँ। ओपन जब आप इसको करोगे तो इसमें आपसे एक आईडी और पासवर्ड मांगा जाएगा साइन इन करने के लिए। ठीक है, आईडी एंड पासवर्ड मांगा जाएगा। जैसे यहाँ पर sign in with another account पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए एंटर ईमेल, फ़ोन और स्काइप। ठीक है, तो यहाँ पर आपको आईडी डालनी है जो आपको SOL से मिली है। अपनी पर्सनल ईमेल आईडी यहाँ पर नहीं डालोगे आप, जो आपको SOL से आईडी मिली है वो डालोगे। ठीक है, इसके बाद फर्दर प्रोसीड करके साइन इन करोगे। पहले हम देख लेते हैं कि भाई वो आईडी और पासवर्ड आखिर हमको मिलेगी कहाँ से। तो यार उसके लिए आपको SOL की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। देखो, दो सिनेरियो हो सकते हैं, या तो आपने अपना आईडी कार्ड और Fee Receipt डाउनलोड कर लिया है। अगर कर लिया है तो ऑफकोर्स आपको आपका रोल नंबर और बारकोड पता होगा। ठीक है, अगर नहीं करा तो एक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, उस वीडियो को जाकर देखिए, उसमें मैंने समझाया है कैसे डाउनलोड करना है। तो मैं यहाँ पर अज्यूम करता हूँ कि आपके पास आपका आईडी कार्ड या Fee Receipt है और आपको आपका रोल नंबर और बारकोड पता है। तो यहाँ से मैं कंटिन्यू टू वेबसाइट पर जाऊँगा। उसके बाद नीचे मैं आऊँगा स्टूडेंट डैशबोर्ड के सेक्शन में। यहाँ पर मुझे अपना SOL का रोल नंबर और बारकोड से लॉगिन कर लेना है। जैसे ही मैं लॉगिन करूँगा तो मेरे सामने एक विंडो ओपन होगी और उस विंडो के अंदर your Microsoft Teams ID this and password this दिखा रहा होगा। देखो, Microsoft Teams आईडी जो होती है वो आपका जो SOL का रोल नंबर होता है वही होता है, बस उसके आगे at the rate S O L dash D U dot A C dot in ये लिखा हुआ होता है। वहीं पासवर्ड जो होता है वो आपका SOL का बार कोड होगा, लेकिन उससे पहले स्मॉल में SOL और हैशटैग लिखा हुआ होगा, फिर उसके बाद आपका बार कोड, ये पासवर्ड होगा। ठीक है, तो आप लॉगिन करोगे और उसमें अपना आईडी और पासवर्ड चेक कर लोगे। यहाँ पर एक चीज़ आपको मैं समझा देता हूँ, हो सकता है सभी बच्चों के डैशबोर्ड में आईडी पासवर्ड अभी नहीं दिख रहा हो, क्योंकि ये लोग फेज़ मैनर में प्रोवाइड करते हैं आईडी पासवर्ड, सबको एक साथ नहीं करते हैं। तो अगर आपके डैशबोर्ड में नहीं दिख रहा है वो ऑप्शन तो पैनिक क्रिएट करने वाली बात नहीं है, कुछ टाइम में आपके डैशबोर्ड में भी शो हो जाएगा। तो आईडी पासवर्ड आपको मिल जाता है। उसके बाद आप यहाँ पे साइन इन वाले पेज पर आते हैं और यहाँ पर जो भी आपकी आईडी है, यानी कि SOL का roll number at the rate sol dash D U dash sorry at the rate sol hyphen D U dot A C dot in, वो आईडी यहाँ पर डालोगे और साइन इन पे क्लिक करोगे। तो मैं आईडी डालकर साइन इन कर लेता हूँ।
उसके बाद दोस्तों ये आपसे पासवर्ड मांगेगा, ठीक है, enter your password. Password again आपके लॉगिन डैशबोर्ड में ही है, वही वाला पासवर्ड आप यहाँ पर एंटर करोगे, देन यहाँ पर साइन इन पर क्लिक करोगे। तो जैसे ही आप साइन इन पे क्लिक करोगे तो ये आपका साइन इन होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर मैं इसको स्लाइड राइट कर देता हूँ, गॉट it पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ देखिए ये अब आपका साइन इन हो चुका है। यहाँ पर देखिए एक्टिविटीज़ का टैब है, जो भी आपकी एक्टिविटीज़ होंगी वो यहाँ पर शो होंगी। चैट्स वगैरह है, टीम्स है, जो भी टीचर्स आपकी टीम्स बनाएंगे अलग-अलग सब्जेक्ट की आपके कोर्स की वो यहाँ शो होंगी। Assignment in the sense, assignment वो वाले असाइनमेंट नहीं है कि आपको करने हैं। यहाँ पर असाइनमेंट का मतलब ये है कि जो टीचर अगर नोट्स देते हैं तो वो यहाँ पर शो होगा, ठीक है। कैलेंडर का ऑप्शन है, यानी कि क्लासेस का शेड्यूल शो होगा। हालांकि क्लासेस का जो शेड्यूल है वो बहुत ही जल्द एस ओ एल की वेबसाइट पर आने वाला है, तो उसकी भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये आपका समझ लीजिए सेवेंटी परसेंट काम हो गया क्लासेस का। अब जो बचा हुआ काम है वो क्या होता है, आपको जो स्टूडेंट डैशबोर्ड होता है आपको वहाँ पर लॉगिन करना होगा। वहाँ पर जब आप लॉगिन कर लोगे तो सबसे ऊपर आपको ऑनलाइन क्लासेस का एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर आप जाओगे, वहाँ पर आपको लिंक्स मिल जाएंगे, उस लिंक से आपको ज्वाइन करना है। जब ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट होंगी तो मैं आपको प्रैक्टिकली ज्वाइन करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन करना है। लेकिन उस लिंक पे क्लिक करने से पहले जो मैंने अभी इस वीडियो में बताया है आईडी बनाने का तरीका, वो आईडी पहले आपको बनानी आनी चाहिए, उसके बाद ही आप जो है क्लासेस के लिंक से ज्वाइन कर सकते हो। Without creating your ID and password आप ज्वाइन नहीं कर सकते, ठीक है। तो इतना काम आप करिए, ठीक है। और अगर आपको प्रॉब्लम आती है, आईडी और पासवर्ड आपके डैशबोर्ड में आ गया है लेकिन साइन इन आपका फिर भी नहीं हो रहा है, तो एक ईमेल आईडी है password at the rate sol dash D U dot A C dot in, इस ईमेल आईडी पर अपनी क्वेरी सेंड कर दीजिएगा और साथ में अपना कोर्स और एस ओ एल का रोल नंबर भी मेंशन कर दीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you.